हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले यूजुअली रेलवे स्टॉक से रिलेटेड या फिर आप लोग बोल ही सकते हो IRCTC से रिलेटेड। बहुत सारे लोगों के यही सवाल आ रहे क्या IRCTC जो बहुत ही बढ़िया स्टॉक है, फंडामेंटली स्ट्रांग है, डेट फ्री है, सब कुछ बढ़िया है, क्या यहाँ पे जो मौका था हम हमारे हाथ से छूट गया है? जो FOMO की जो फीलिंग होती है, फियर ऑफ मिसिंग आउट, क्या यहाँ पे हो चुका है? अभी ये स्टॉक क्या नीचे नहीं आएगा? क्या यहाँ से वो ऊपर ही भागते रहेगा, 2000 के भी ऊपर चला जाएगा? सो ऐसे बहुत सारे सवाल यहाँ पे आ चुके हैं, तो उन्हीं का आंसर हम लोग ज़रूर देंगे। IRCTC क्यों भागा, उसके पीछे की भी वजह क्या है, आगे क्या-क्या दिक्कतें इसमें आ सकती है, आगे क्या-क्या एडवांटेजेस हो सकते हैं, सारी चीज़ें हम लोग एक ही वीडियो में कवर करने वाले। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, SMKC इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लेना, साथ में बेल आइकन को भी हिट कर लेना। तो ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक वाले वीडियो डेली बेसिस के ऊपर मैं आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट लाते रहता हूँ। सो दोस्तों, आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो IRCTC के साथ साथ बहुत सारे स्टॉक, लगभग 10 से भी ज़्यादा रेलवे के स्टॉक से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कनेक्टेड रहते हैं, वो हम लोग को तेज़ होते हुए देखने को मिले हैं। एंड उसके पीछे की वजह भी आप सभी लोगों को तक पहुंच ही चुकी होगी, पर मैं भी अपना काम कर लेता हूं। तो आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो, share price of railway stocks gain approximately 4 to 11% in early trade on July 2 after the Ministry of Railway invited proposal from private entities to run passenger train. So simply अगर हम लोग बात करें तो रेलवे का भी यहाँ पे पूरा नहीं बट प्राइवेटाइजेशन की और हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे प्राइवेट प्लेयर्स को बुलाया जा रहा है कि आप जो रेलवेज की जो पटरियाँ हम लोगों को देखने को मिलती है वो तो सरकारी है, तो उसके ऊपर जो ट्रेन भी रन की जाती है वो भी सरकारी है। तो अभी यहाँ पे प्राइवेट एंटिटीज़ को यहाँ पे परमिशन दी जा रही है, उनको इनवाइट किया जा रहा है, उनको प्रपोजल दिया जा रहा है कि आप लोग आओ, अपने प्राइवेट रेलवेज इस पे ऊपर चलाओ और यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट करो। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि कभी भी हम लोग इस तरीके की न्यूज़ सुनते हैं कि प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, या फिर हम लोग कह सकते हैं पीएसयू जो स्टॉक्स है, रेलवेज तो कम्प्लीटली इंडियन गवर्नमेंट के ही अंडर आती है। सो, अगर पीएसयू में कभी भी हम लोग प्राइवेट सेक्टर की अगर बात सुनते हैं, प्राइवेटाइजेशन की बात करते हैं, या फिर कोई प्राइवेट प्लेयर्स को एंट्री की भी बात कर लेते हैं, तब हम लोगों को उस स्टॉक में एक अच्छी खासी रैली देखने को हमेशा मिलती है। एंड आप सभी लोगों को पता है बहुत सारे जो निवेशक है वो पीएसयू में इसीलिए निवेश नहीं करते क्योंकि आप सभी लोगों को पता है वहाँ पे गुड गवर्नेंस प्रॉपरली नहीं होता है। बहुत सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है। अगर हम लोग फाइनेंस की बात करें तो बहुत सारे पीएसयू बैंक इसीलिए लोग अवॉइड करते हैं मे बी, क्योंकि वहाँ पे बिल्कुल भी मतलब एक दो आदमी को भी अगर आप सेट कर देते हो पैसा खिला के, तो आप सभी लोगों को पता है कि कितने बड़े यहाँ पे आसानी से फ्रॉड हो जाते हैं। सो इसीलिए बहुत सारे लोगों को जो पीएसयू के ऊपर विश्वास है वो ज़्यादा इतना नहीं है, गहरा नहीं है, कुछ गिने चुने शेयर्स हैं उन्हीं के ऊपर हम लोग को देखने को मिलते हैं। सो कभी भी पीएसयू से जब बात आती कि उनको प्राइवेट प्लेयर्स एंट्री करेंगे, तभी हम लोग को हमेशा जंप देखने को मिलते हैं, चाहे वो बीपीसीएल हो या फिर जिसका स्टॉक भी नहीं है एयर इंडिया हो, ये सारे हम लोगों को अच्छे खासे रौनक लाते हुए देखने को ज़रूर मिलते हैं।
सो, इस न्यूज़ को थोड़ा सा हम लोग कंटिन्यू कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग अगला पैराग्राफ पढ़ सकते हो। The ministry of railway has finally walk the talk of opening up the running of a passenger train to private companies, a significant reform that is expected to shake up the creaking infrastructure and foster growth. So entirely उन्होंने यहाँ पे जो कुछ बातें होती है रेलवे से रिलेटेड मिनिस्ट्री ने यहाँ पे बता दी है कि क्या-क्या चीज़ें वो यहाँ पे करने वाले हैं, रीजंस क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात अभी हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं और यहाँ पे कितने ट्रेन्स लाने की बात कर रहे हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे इजीली पढ़ सकते हैं कि प्राइवेट यहाँ पे प्रपोजल दिया है एंटिटीज़ को कि run train over the 109, 109 pairs of routes के ऊपर ये बात की जा रही है। एंड लगभग 151 मॉडर्न ट्रेन्स यहाँ पे उनके ऊपर चलाने की बात यहाँ पे हो रही है। सो ये बहुत ही गजब की न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली, जिसके बदौलत जितने भी रेलवेज के जो स्टॉक्स थे आज हम लोगों को 4 से लेके 11% के रैली में देखने को ज़रूर मिले हैं। सो दोस्तों सबसे खास कोई बात है तो ऑब्वियसली प्राइवेट प्लेयर्स अगर यहाँ पे आ जाते तो एस्टिमेशन की अगर हम लोग बात करें, the project could entail a private sector investment of about rupees thirty thousand crore. Yes दोस्तों, 30,000 करोड़ की यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की यहाँ पे बात करिए। एंड ये मैंने खुद नहीं किया है, मिनिस्ट्री ने यहाँ पे ऐसा स्टेटमेंट बताया। तो इतना बड़ा अमाउंट यहाँ पे आएगा, फंड रेज होगा। सो डेफिनेटली यहाँ पे हम लोगों को जितने भी रेलवेज के स्टॉक डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली कनेक्ट होते हुए देखने को मिले थे, वो यहाँ पे ज़बरदस्त रैली पकड़ते हुए देखने को मिले हैं। सो अगर हम लोग रूट्स की बात करें तो आप लोग देख सकते हो द 109, 109 original destination pairs of routes have been form into a 12 cluster across the rail network and each train shall have a minimum of 16 coaches. So ये नॉर्मली चीज़ें हैं, आप लोग इस वेबसाइट के ऊपर जाके डिटेल में पढ़ सकते हो। मनी कंट्रोल के ऑफिशियल वेबसाइट पे सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएगी। बट अगर कोई की हाईलाइट है, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं कि प्राइवेट प्लेयर्स को यहाँ पे इन्विटेशन दिया गया है, प्रपोजल दिया गया है। लगभग हम लोग कह सकते हैं 109 रूट के यहाँ पे बात की जा रही है। एंड अगर हम लोग बात करें तो कितने रेलवेज है तो वो भी देख लेते हैं एक बार। 151 यहाँ पे मॉडर्न ट्रेन चलाने की बात यहाँ पे की जा रही है। एंड इससे जो रेवेन्यू जनरेट होगा हम लोग कह सकते हैं लगभग 30,000 करोड़ के आसपास पैसा यहाँ पे जनरेट हो सकता है। सो दोस्तों न्यूज़ देखने के बाद फाइनली हम लोग आ चुके हैं IRCTC के शेयर के ऊपर। एंड जो सवाल आपके यहाँ पे आ रहे हैं उसका जवाब देने की कोशिश मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूर करूँगा। सबसे पहले जो सवाल पूछा जा रहा है, क्या Monopoly IRCTC की यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी? तो यही सबसे बड़ा सवाल पूछा जा रहा था कि जो Monopoly है, तो वापस बताना चाहता हूँ, नहीं दोस्तों, Monopoly ख़त्म नहीं होगी। इसके दो जवाब मैं आप लोगों को देना चाहूँगा। सबसे पहली बात, IRCTC का बिजनेस ये टिकट बुकिंग से रिलेटेड बिजनेस है, ना कि पटरी पे ट्रेन चलाने से रिलेटेड। तो ये बेसिक बात मैंने यहाँ पे कह दी। एंड सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़, Monopoly मतलब एग्जैक्टली क्या है, ऐसी कोई बात नहीं होती कि आपका कॉम्पिटिटर कोई हो ना हो। यहाँ पे Monopoly की मतलब ये होती कि कंप्लीट आप उस बिजनेस के ऊपर हावी रहते हो। अगर मैं बात करूँ टेलीकॉम बिजनेस की, तो यहाँ पे टेलीकॉम से रिलेटेड जियो एंड एयरटेल, इन दोनों के ही Monopoly है।
बट बाकी अगर हम लोग देखते हैं तो कितने सारी कंपनीज है, जैसे कि टाटा का डोकोमो भी हुआ करता था, बी एस एन एल भी है, एम टी एन एल भी है, उसी के साथ साथ वोडाफोन आइडिया भी है। ऐसे बहुत सारे नेटवर्क्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं। सो Monopoly मतलब ये नहीं कि बाकी कोई आ गया, आपको साइज़ देखना पड़ता है। अगर आप यहाँ पे लगभग 90% मार्केट कैप्चर करके बैठे हुए हैं, मतलब आपकी Monopoly हो गई, आप लोग ऐसे भी बोल सकते हो। 10% अदर प्लेयर्स हो सकते हैं, सो वो इतना 90% के मार्केट को टैकल नहीं कर सकते। अगर हम लोग इंश्योरेंस की बात करें तो एल आई सी की कंप्लीट Monopoly है। आप लोग देख सकते हैं एल आई सी इंडिया वो लिस्टेड नहीं हुई है, बात अलग है। कितने सारे प्रीमियम्स है, मतलब वो लिस्ट भी हो गई तो रिलायंस से भी बड़ी बन सकती है, इतना पैसा है उसके पास। बट बाकी भी कंपनी है ना इंश्योरेंस के, जैसे कि H D F C life insurance है, आई सी आई सी प्रूडेंशियल लाइफ है, और देखा जाए एस बी आई लाइफ है, तो वो भी बिजनेस है। सो आप लोगों को Monopoly मतलब क्या, उस बिजनेस उतना बड़ा रहना चाहिए। वो अगर वो बिजनेस मॉडल अगर उसका कम होने लगे, बाकी जो कॉम्पिटिटर है वो बहुत बड़ा होने लगे, तब हम लोग कह सकते हैं कि हाँ Monopoly खत्म होने को आ गई है। तो फिलहाल एज सच कोई टेंशन की बात नहीं, यहाँ पे मैंने आप लोगों को वो बात क्लियर कर दी है। सो एंट्रेंस की अगर हम लोग बात करें, लगभग 150 ट्रेन यहाँ पे चलाने की बात करिए, इससे कोई Monopoly खत्म नहीं होती है। इनफैक्ट हम लोगों को यहाँ पे अच्छी खासी रैली देखने को मिली, क्योंकि ऑब्वियसली IRCTC के अगर हम लोग बात करें तो एक गवर्नमेंट ही कंपनी है, maximum share government of India के ही पास है। आप देख सकते हो president of India share holding pattern में आप लोगों को मिल जाएगा। पूरे 100% थे, उसमें से 12% के आसपास उन्होंने पब्लिक यहाँ पे ऑफर फॉर सेल के द्वारा यहाँ पे मार्केट में लाए। एंड यही कहना चाहता हूँ कि मैक्सिमम शेयर उन्हीं के पास है, तो कोई Monopoly खत्म नहीं होगी। इनफैक्ट जब भी प्राइवेटाइजेशन की बात होती है, जैसे मैं वीडियो के शुरुआत में ही आप लोगों को बता रहा हूँ, रिपीट हो रहा है, बट जब भी ऐसी बात आती है तब इनफैक्ट हम लोग को यहाँ पे रैली देखने को मिल जाती है। सो आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो लगभग साढ़े तीन परसेंट की जंप देखने को मिली है, लगभग 50 पॉइंट्स की जंप आप लोग यहाँ पे ऐसे कह सकते हो। इनफैक्ट यहाँ पे जो ओपन हुआ था लगभग 1440 पे ओपन हुआ था। एक्चुअली देखा जाए तो ये न्यूज़ फर्स्ट जुलाई को ही आ चुकी थी, आज उसका रिएक्शन देखना बाकी था। सो ओपन हो जाने के बाद इनफैक्ट शेयर ने जो क्लोजिंग दी है उससे हम लोग कह सकते हैं कि न्यूज़ बढ़िया है, इससे कोई हम लोग ये नहीं कह सकते कि न्यूज़ ख़राब है, न्यूज़ तो बढ़िया है, बट इससे ये नहीं आप लोग कंक्लूड कर सकते कि सब कुछ ठीक हो गया, नॉर्मल हो गया। न्यूज़ हमेशा एक बूस्ट ज़रूर देते हैं, जैसे कि इसके पहले भी हम लोगों ने बहुत बार देखा है कि रेलवेज़ वापस रिज्यूम हो जाएगी, शेयर बहुत ऊपर गया, बाद में हम लोग को धीमे धीमे करके ये 1350 के आसपास देखने को मिला था। सो यही कहना चाहता हूँ कि जो आप लोगों का सेकंड सवाल है कि यहाँ पे क्या मौका चूक गया है, तो मुझे पर्सनली अभी भी ऐसा लगता है कि मौका कोई चूका नहीं है। अगर यहाँ पे अगर हम लोग जेन्युइनली बातें देखें, जो हम लोग लॉजिक फॉलो कर रहे हैं उसके मुताबिक यहाँ पे आप जिस तरीके से डिसीजन ले रहे हो, क्योंकि जब ये स्टॉक भागा था 700 से लेके अभी 1400 तक, तो ये जो हम लोग को रैली देखने को मिली उसके पीछे कोई ठोस वजह नहीं थी। एंड जब ये स्टॉक 700 के आसपास था तो कोई भी एज सच खरीदने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि सब लोग वेट कर रहे थे ये 300 के भी यहाँ पे आ जाएगा करके।
सो ओवरऑल कहने का मेरा जो कंक्लूजन है वो यही है कि जो मेरे रूल्स रहते प्रिंसिपल रहते उसको मैं हमेशा फॉलो करता हूँ, उसको मैं कभी भी तोड़ता नहीं हूँ, मरोड़ता नहीं हूँ। जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था कि जब तक सारी चीज़ें क्लियर नहीं हो जाती, जैसे कि अगर हम लोग बात करें क्वार्टर फोर के ही रिजल्ट अभी तक कंपनी के आए नहीं है, उसी के ऊपर सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है, जो कि हम लोग को ट्वेंटी जून के आसपास, ट्वेंटी जून के आसपास देखने को मिलने वाले थे, वही अभी हम लोग को पोस्टपोन होते हुए देखने को मिले हैं। सो जब तक कंपनी के रिजल्ट नहीं आते एंड क्यू फोर के नंबर्स के बाद, क्योंकि ये जो पूरा हम लोगों को ये रैली देखने को मिली, ये Q4 के नंबर अच्छे आएंगे, इसी के मुताबिक ये देखने को मिली है। सो अगर अच्छे आ जाते हैं नंबर्स Q4 के तो ये स्टॉक और थोड़ा आगे जा सकता है, बट अगर ख़राब आ जाते हैं तो येस ये स्टॉक में और भी ज़ोर से गिरावट आ सकती है। एंड Q4 के नंबर भी छोड़िए, सबसे बड़ा जो सस्पेंस है वो क्वार्टर वन के नंबर्स पे रहेगा, क्योंकि Q1 में तो अप्रैल मई जून ये तीन महीने में रेलवेज क्या चले आप सभी लोगों को पता है, ना के बराबर। तो इसीलिए मैं आप लोगों को यही कहना चाहूँगा, ये मेरा फॉर्मूला है कि हमेशा मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ तो बहुत ही संभाल कर करता हूँ, चाहे उसमें नुकसान क्यों ना हो जाए, नोशनल लॉस जो होता है कि अरे मौका छूट गया वो भी चल जाता है, बट एक्चुअली लॉस नहीं होना चाहिए। तो यही कहना चाहूँगा कि अभी भी मैं यहाँ पे इंतज़ार ही कर रहा हूँ कि कंपनी के रिजल्ट कैसे रहेंगे, उसके बाद हम लोग यहाँ पे डिसाइड कर पाएंगे। एंड आज के दिन की भी अगर हम लोग बात करें, ये न्यूज़ के बाद 1440 पे ये ओपन हुआ था, उसके बाद ये लगातार नीचे जाते हुए हम लोग को देखने को मिला है। सो ये न्यूज़ का जो इंपैक्ट रहेगा वो टेम्पररी सोर्स के लिए ज़रूर रहेगा, ट्रेडिंग के पर्पस के मुताबिक ये चलती रहती है चीज़ें, बट लॉन्ग रेंज में अभी इस शेयर को परफॉर्म करना है तो इनके रिजल्ट देखना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सो उसके बाद ही हम लोग डिसाइड करेंगे, जैसे मैंने कहा कि स्मार्ट निवेशक ऐसी सारी चीज़ें करता रहता है। और अगर हम लोग आज के दिन की बात देखें तो आप लोग देख सकते हैं लगभग इक्कीस लाख fifty eight thousand four hundred and eighteen quantities trade हुए, उसमें से डिलीवरी सिर्फ चार लाख के आसपास हुई है। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि जो डिलीवरी बेसिस के ऊपर हम लोग पकड़ के चलते, मान के चलते कि ये लंबी अवधि के लिए बाइंग कर रहे हैं, एक्चुअल में ऐसा डेटा तो नहीं रहता है, बट पकड़ के चलते कि 18% मैक्स टू मैक्स 18 टू 19% यहाँ पे लोगों ने बाइंग की है। बट बाकी मैक्सिमम अगर हम लोग देखते तो लोगों ने क्या किया है, डिलीवरीज घर पे नहीं लिए, उन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया है, प्रॉफिट बुक कर लिया है, मतलब ट्रेडिंग ही की है। सो अगर ये न्यूज़ बहुत ही अच्छी होती, लॉन्ग रेंज के लिए बहुत ही ज़बरदस्त 2000 तक ये शेयर जाता, तो ज़रूर हम लोग को ये डिलीवरी परसेंटेज भी बहुत ज़्यादा उठाते हुए देखने को ज़रूर मिलता। सो मैं वापस यही कहना चाहूँगा कि IRCTC ये मेरा फेवरेट स्टॉक है, ऑब्वियसली इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। इनफैक्ट हमारे पास ये स्टॉक नौ सौ तीस रुपये से हम लोगों ने बाइंग करके रखा हुआ है, ऐसी कोई बात नहीं है। एंड ये बहुत पुरानी बाइंग है, जब कोरोना कुछ नहीं था, आप सभी लोगों को पता है, ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हो, बहुत पुराना वीडियो अभी भी है हमारे पास क्वान्टिटी, बट वापस इसमें एंटर करने के लिए जो वजह चाहिए वो फिलहाल अभी तक यहाँ पे नहीं मिल रहा है। क्वार्टर फोर के नंबर आने चाहिए, क्वार्टर वन के नंबर आने चाहिए, उसके बाद हम लोग डिसाइड कर पाएंगे कि एक्चुअल में इसमें निवेश करना चाहिए एंड करना चाहिए तो कितना करना चाहिए। सो I hope आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी आपके डाउट्स थे मैंने सॉल्व करने की कोशिश की है।
और जो आखिरी सवाल है, जो लोग पूछते रहते कि सर अगर हम लोगों का जो नज़रिया है, हम पाँच से दस साल इस कंपनी में बने रहना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं हमेशा आप लोगों को ये फॉर्मूला बता चक-, सकता हूँ कि आप लोग किसी भी लेवल पे बाय कर सकते हो। अगर आपका नज़रिया आप लोगों ने अपने दिमाग में फिट करना चाहिए, जैसे आप लोगों ने कमेंट किया है कि मैं पाँच से दस साल होल्ड करूंगा, तो आपके लिए ये लेवल क्या, अगर आप चाहो तो सोलह सौ सत्रह सौ लेवल पे भी बाय कर सकते हो, क्योंकि पाँच साल के बाद थोड़ी ना ये कंपनी आप लोगों को इसी लेवल पे दिखेगी। सो, जो लोग बहुत ही लंबी अवधि वाले हैं उनके लिए तो कभी भी आप एंटर कर लो, ये तो ऑलरेडी मैंने बताया। बट जो लोग एग्जैक्टली बाइंग प्राइस पे खरीदना चाहते हैं, एग्जैक्टली जो लेवल पिक करना चाहते हैं, उनके लिए यही एक बेस्ट फॉर्मूला है कि उन्होंने जो क्वार्टरली जो नंबर आने वाले क्वार्टर फोर के एंड क्वार्टर वन के, उसके लिए इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि वही एक स्मार्ट डिसीजन हो सकता है। अगर आप इस लेवल पे खरीद लेते हो या फिर इससे पहले भी आपने खरीदा होगा तो आपको भी गारंटी नहीं है कि कंपनी क्यों भागी है, कितना जा सकती है। तो ऐसी चीज़ें हम लोगों को यहाँ पे फॉलो नहीं करनी चाहिए। सो I hope आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए अच्छा लगा होगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।